मुखे मंतरी सिवराज सिंग चोहान को ठंडी चाय पिलाने वाले अधिकारी पर गाजगरी है अधिकारी को कारण बताओ नोटिस जारी किया गया है वहीं इससे पहले इन दोर में सियम को ठंडा खाना परोसने पर खादे अधिकारी को निलंबित कर दिया गया था कॉंग्रेस ने इस कारिवाही को लेकर तंज भी कसा है आपको बता दे कि सवाल पूछा है कि मामा जी चाय वाले से इतनी नफरत क्यों नफरत किस से निपट कौन रहा है वही नोटिस जारी होने के कुछ देर बाद कलेक्टर संदीब जी आर ने इसे निरस्त कर दिया आपको बता दे कि मामला छतर पूर का है जहां सीम सिवराज सिंग चौहान रीवा चाते समय सोंबार को कुछ देर के लिए खुज राहो एयरपोर्ट पर रुके थे उनके साथ सांसत और भाजपा प्रदेश अधच वीडी सर्मा भी मौझूद थे एयरपोर्ट पर सीम और प्रदेश अधच को जो चाय परूसी गई वह ठंडी थी वही राजनगर SDM DP दिवेदी ने कनिष्ठ अपूर्थी अधिकारी राकेस कनहुआ को कारण बताओ नोटिस जारी किया तो वही कनिष्ठ अपूर्थी अधिकारी से तीन दिन में जवाब मांगा गया है ब्यूरो रुपोर्ट आईपीन